उत्तरप्रदेश के बरेली में अचानक कोरोना से मौत का पहला मामला सामने आया है जिससे पूरे जिले में हड़कम पच गया है इससे पहले खबरे आ रही थी कि बरेली कोरोना मुक्त हो गया है ऐसे में कोरोना से हुई मौत ने सब को चौका दिया है कोविड लेवल दो अस्पताल में भरती नगर निगम शेत्र के हजियापुर निवासी कोरोना संक्रमित मरीज ने मंगलवार देर रात दम तोड़ दिया अस्पताल प्रसाशन ने शव को मौर्चुरी में रखवा दिया है और जिला प्रसाशन समेथ स्वास्त विभाग को इस बारे में सूचना देती है दरसल मृतक पहले ही शुगर का मरीज था जिससे उसे सांस लेने में तकलीफ हो रही थी हैरान करने वाली बात ये है कि वो बिना डिगरी के ही अस्पताल में प्रैक्टेस करता था साथ ही टीवी डॉट सेंटर भी चलाता था अब उसकी मौत के बाद गिने चुने परिजनों की मौजूदगी में प्रशासनिक अफसर ही उसके शव को सुपूर्थ करेंगे युवक की पत्नी और उसके संपर्क में आने वाले दो रिष्टिदारों की रिपोर्ट नेगेटिव आ चुकी है 25 तारिक को हमारे फ्लू कॉर्णर में एक पेशेंट अन्पर्ट्रोल डाइबिटीज विद इंपेंडिंग अर्डियस सांस लेने में तकलीफ की परिशानीक साथ आया था जिसको कॉरिंटीन किया गया सैंप्ल कलेक्ट किया गया और एक प्राइबिट मेडिकल कॉलेज में फर्दर मेनेजमेंट के लिए जो हमारा एड़ टू नामित अस्पताल उसमें देज दिया गया 27 तारी को इस पेशेंट की रिपूर्ट आई जो कोरोना पॉस्टिव थी उसके साथ ही इसके परिवार के सभी मेंबर्स को मेडिकली कॉरिंटीन किया गया जांच कराई गई यद भी परिवार के कॉंटेक्स निगेटिम हैं लेकिन अभी एतियातन उनको रिपीट किया जारा था इसको डेट डिक्लेर कर दिया गया और कॉज आफ डेथ में क्लिरली विंचन किया कि सप्टी सीमिया था विद था था विद था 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 निमोनिया तो इन सभी कॉंप्लिकेशन के साथ पेशेंट वहां पर था जो अब उनके परवार वालों से बात की गई है उनके परवार वाले जो मेडिकली क्वारिंटीन हैं वो समय बताएंगे उसी समय के अकॉर्डिंग सीधे क्रिमिशन ग्राउड में बाडी पहुंचेगी और लास्ट राइट्स के लिए सोशल डिस्टेंसिंग और जो भी प्रसाशन दारा प्रदद अधिकारी और जो भी हमारे मे प्रस्टेंस और नोबडी से अलाओ तुछ विकल्प कुदेश्या के रिपोर्ट